नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav YouTube चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारी तैयारी चली हुई है हिंदी विषय से संबंधित परीक्षाओं के लिए। हिंदी विषय से संबंधित परीक्षाओं की तैयारी हम हिंदी के संपूर्ण पाठ्यक्रम के आधार पर कर रहे हैं। आज की क्लास होगी हमारी puraskar से संबंधित। पिछली एक क्लास में हमने हिंदी साहित्य अकादमी पुरस्कारों को कर लिया था, उसमें देखा था कि किन किन हिंदी साहित्यकारों को किस रचना पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला हुआ है। आज करेंगे हम gyanpeeth puraskar कि हिंदी साहित्यकारों को किस रचना पर gyanpeeth puraskar प्राप्त है। इससे पहले हम gyanpeeth puraskar से संबंधित कुछ अन्य तथ्यों को भी देख लेते हैं, क्योंकि परीक्षा में कई बार अन्य तथ्यों से भी प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, हिंदी के अंतर्गत भी पूछ लिए जाते हैं। साथ ही जो हमारा फर्स्ट पेपर होता है, बीस नंबर की जीके आती है, उसके अंतर्गत भी पुरस्कारों से संबंधित कई बार प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमारे लिए ये अत्यंत महत्वपूर्ण सिद्ध हो गए जो आज की क्लास में हम करेंगे gyanpeeth puraskar से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और हिंदी साहित्यकारों को दिए जाने वाले ज्ञानपीठ पुरस्कारों की सूची देखेंगे। बढ़ते हैं हम फर्स्ट पॉइंट पर। gyanpeeth puraskar भारत का सर्वोच्च साहित्यिक puraskar है। ये जो gyanpeeth puraskar है ये भारत का सर्वोच्च साहित्य puraskar है, यानी कि साहित्य के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे सर्वोच्च स्थान पर यह puraskar है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में की गई। कब की गई? उन्नीस सौ पैंसठ में। और हिंदी में किस सन में मिला सबसे पहले हिंदी साहित्य में? उन्नीस सौ अड़सठ में सुमित्रा नंदन पंत को। लेकिन शुरुआत हो गई थी उन्नीस सौ पैंसठ में। उन्नीस सौ पैंसठ में सबसे पहले अन्य साहित्यकार को दिया गया, जो कि शंकर कुरूप को प्रदान हुआ मलयालम में। ये तथ्य आगे आएगा, ये हम पढ़ लेंगे। यह भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में वर्णित। कौन सी अनुसूची में? आठवीं अनुसूची में। बाईस भाषाओं में किसी भी भाषा में दिए गए उत्कृष्ट साहित्य योगदान हेतु प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है, यानी कि यह साहित्य अकादमी पुरस्कार हर साल दिया जाता है साहित्य के क्षेत्र में। और बाईस भाषाओं में से किसी भी भाषा में जो सबसे उत्कृष्ट रचना होगी उसी को यह साहित्य, यह gyanpeeth puraskar प्राप्त होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट। इस puraskar के साथ वाग्देवी की प्रतिमा, एक प्रशस्ति पत्र और ग्यारह लाख रुपए की राशि puraskar के रूप में दी जाती है। तो क्या क्या दी जाती है? वाग स्वरूप की प्रति, वाग्देवी की प्रतिमा, एक प्रशस्ति पत्र और ग्यारह लाख रुपए। पहले ग्यारह लाख की बजाय जब शुरुआत हुई तब एक लाख दी जाती थी, अब बढ़ाकर ग्यारह लाख कर दी गई है। बढ़ते हैं नेक्स्ट पर।
पहला gyanpeeth puraskar 1965 में मलयालम साहित्यकार को शंकर कुरूप को प्रदान किया गया। किसे प्रदान किया गया? शंकर कुरूप, जो मलयालम भाषा का साहित्यकार रहा है, उन्हें 1965 में जो सबसे पहला gyanpeeth puraskar था दिया गया शंकर कुरूप को। कई बार ये पूछ लिया जाता है कि पहला साहित्य, पहला gyanpeeth puraskar साहित्यकार कौन रहा, या फिर हिंदी में पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करता साहित्यकार कौन रहा। इस तरह प्रश्न बनते हैं। बढ़ते हैं थोड़ा और आगे। भारत में सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार इतिहास में पहली बार 1918 में किसी अंग्रेजी साहित्यकार को यह पुरस्कार प्राप्त हुआ है। बढ़ते हैं आगे। हिंदी भाषा में यह पुरस्कार अब तक 11 साहित्यकारों को प्राप्त हुआ है। वेरी इंपॉर्टेंट तथ्य है भाई ये। ये पूछ सकते हैं कि अब तक हिंदी साहित्य क्षेत्र में कितने साहित्यकारों को यह gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ है, तो 11 साहित्यकारों को अब तक यह gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ है हिंदी क्षेत्र के अंतर्गत। बढ़ते हैं आगे। हिंदी भाषा में gyanpeeth puraskar पाने वाले साहित्यकार सुमित्रा नंदन पंत रहे। ये पूछ लेंगे कि gyanpeeth puraskar पाने वाले पहले साहित्यकार हिंदी क्षेत्र में या हिंदी भाषा में तो कौन रहे? वह रहे सुमित्रा नंदन पंत, जिन्हें किस सन में मिला? 1968 ईस्वी में इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। बढ़ते हैं आगे। बांग्ला भाषा की साहित्यकार आशा पूर्णा देवी इस साहित्य इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाली प्रथम महिला बनी बनी। ये पूछ लेंगे कि gyanpeeth puraskar प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन बनी, तो ये बनी आशा पूर्णा देवी, जो कि बांग्ला भाषा की साहित्यकार रही है। अगर ये पूछ लिया जाए तो हिंदी क्षेत्र में प्रथम महिला कौन थी gyanpeeth puraskar प्राप्त करने वाली? हिंदी क्षेत्र में महादेवी वर्मा। महादेवी वर्मा जिन्हें उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में यामा पर gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ। इस प्रकार बढ़ते हैं हम आगे थोड़ा सा और। gyanpeeth puraskar प्राप्त सूची हिंदी के क्षेत्र में, हिंदी साहित्य के क्षेत्र में हिंदी साहित्यकारों को किस रचना पर किस सन में gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ, इस सूची को एक बार हम देख लेते हैं, समझ लेते हैं, क्योंकि यहाँ से परीक्षा में हर बार प्रश्न पूछा जाता है, या मिलान के अंतर्गत दे देते हैं या डायरेक्ट सन ही पूछ लेते हैं कि इस किस सन में रामधारी सिंह दिनकर को gyanpeeth puraskar मिला या सुमित्रा नंदन पंत को किस रचना पर मिला, इस तरह प्रश्न पूछ लिया जाता है। तो बिल्कुल एक ज़्यादा नहीं है ये हिंदी के क्षेत्र में दिए जाने वाले gyanpeeth puraskar कुल ग्यारह ही है। इनको हमें कोई भी ट्रिक लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इन्हें बार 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 रिवाइज करके हम याद कर सकते हैं। अगर हम हर चीज़ की अगर ट्रिक लगाने से याद करेंगे तो परीक्षा में बस ट्रिक को ही सोचते रह जाएंगे, हमें हम सही आंसर तक नहीं पहुँचेंगे, ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगी। इसलिए एक मेरा मानना है कि एक तथ्य को या एक रचना को बार बार हम देखेंगे, बार बार पढ़ेंगे, रिवाइज करेंगे तो याद आराम से याद रह जाती है, कभी भूलते नहीं है। एक बार जो याद हो जाती है पक्की तो फिर वो भूली भी नहीं जा जाती, लेकिन ट्रिक को हम भूल जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं क्या थी क्या नहीं थी। तो इसलिए हाँ, कुछ कठिन चीज़ें होती है जो मुश्किल होती है जिसमें ट्रिक लगानी पड़ती है, उसमें हम ट्रिक के साथ ही कर रहे हैं सिलेबस को। और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो हमें बार बार याद करने से याद रह जाती है, तो हम ज़्यादा ट्रिक पर फोकस नहीं करेंगे, सिर्फ अपनी स्टडी पर फोकस करेंगे कि सीरियस होके हमें किस प्रकार से परीक्षा की तैयारी करनी है। बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। gyanpeeth puraskar प्राप्त सूची हिंदी के क्षेत्र के अंतर्गत वर्ष देख लेते हैं, फिर नाम देख लेते हैं रचनाकार का, कीर्ति देख लेते हैं उसकी किस कीर्ति पर साहित्य का ये gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ, किस सन में हुआ, किस साहित्यकार को प्राप्त हुआ, ये देख लेते हैं। सबसे पहले उन्नीस सौ अड़सठ सुमित्रा नंदन पंत चितम्बरा पर, इनकी रचना है चितम्बरा, जो कि एक ये छायावादी कवि रहे हैं। उन्नीस सौ अड़सठ में चितम्बरा पर उन्हें gyanpeeth puraskar मिला। उन्नीस सौ बहत्तर में रामधारी सिंह दिनकर को उर्वशी पर, एक उर्वशी जयशंकर प्रसाद की भी है जो कि एक चंपू काव्य है, दिनकर का एक खंड काव्य है। उन्नीस सौ अड़सठ में अज्ञेय अज्ञेय को मिला कितनी नावों में कितनी बार, इस रचना पर इन्होंने gyanpeeth puraskar मिला। उन्नीस सौ बयासी महादेवी वर्मा को मिला यामा पर, इनकी रचना है यामा। जैसे अगर ट्रिक भी बनाना चाहो तो आप शब्दों को मिलाकर बना सकते हो ताकि एग्जाम में हमें देखते ही पता चल जाए। जैसे उन्नीस सौ बयासी में महादेवी वर्मा यामा, तो वर्मा यामा किस रचना पर मिला महादेवी वर्मा के पे, अगर ये ध्यान ना रहे तो वर्मा माँ कर देंगे तो यामा बाद में भी माँ की साउंड आ रही है, महादेवी माँ माँ, तो इस तरह हम ट्रिक बना भी सकते हैं। उन्नीस सौ बानवे में नरेश मेहता को मिला भाई संपूर्ण साहित्य पर, संपूर्ण। इसके बाद जो उन्नीस सौ बयासी के बाद उन्नीस सौ चौरासी के बाद, सही मायने में उन्नीस सौ चौरासी के बाद संपूर्ण साहित्य पर साहित्य gyanpeeth puraskar प्राप्त किया जाने लगा, क्योंकि इसके बाद उन्नीस सौ बयासी में रचना पर मिला, यामा रचना पर महादेवी वर्मा को, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी के बाद, बयासी के बाद तिरासी में और चौरासी में अन्य साहित्य, अन्य भाषाओं पर मिला, लेकिन उन्नीस सौ चौरासी में के बाद जब साहित्य का ये gyanpeeth puraskar प्राप्त हुआ, वह संपूर्ण साहित्य पर दिया जाने लगा, संपूर्ण साहित्य पर। और उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में नरेश मेहता ने को संपूर्ण साहित्य पर मिला, उन्नीस सौ निन्यानवे में निर्मल वर्मा को संपूर्ण साहित्य में मिला, दो हज़ार पाँच में कुंवर नारायण को संपूर्ण साहित्य पर मिला, उन्नीस सौ दो हज़ार नौ में अमरकांत और श्रीलाल शुक्ल को संयुक्त रूप से दिया गया यह puraskar. उन्नीस सौ नहीं भाई उन दो हज़ार तेरह में केदारनाथ सिंह को मिला, दो हज़ार सत्रह में कृष्णा सोबती को मिला। इस प्रकार हमने उन्नीस सौ अड़सठ से लेकर दो हज़ार सत्रह तक, दो हज़ार सत्रह तक के ज्ञानपीठ पुरस्कारों को देखा हिंदी के क्षेत्र में। इसके बाद बात करें अगर हम अभी जो हाल ही में gyanpeeth puraskar है, जो दो हज़ार इक्कीस बाईस का gyanpeeth puraskar दामोदर माऊ को, जो माऊ जो, जो कि कोंकणी भाषा में मिला, यह क्वेश्चन करंट अफेयर के अंतर्गत पूछा जा सकता है कि हाल ही में किसे gyanpeeth puraskar मिला, किस साहित्यकार को, तो किस भाषा में मिला, ये आपको, ये तथ्य आपको ध्यान रखना है, याद रखना है। I hope मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आ रही होगी। मेरी क्लास से आपको लाभ प्राप्त, मेरे द्वारा दी जाने वाली क्लास से आपको परीक्षा में लाभ होगा, ये उम्मीद मैं रखती हूँ। और जिस भी टॉपिक में आपको थोड़ा बहुत भी डाउट है या फिर किसी भी चीज़ का कन्फ्यूजन है, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो, मैम हमें इस चीज़ की क्लास चाहिए या हमें इस तरह पढ़ना अच्छा लगता है, या मेरे या इन क्लासों के अंदर आपको कोई कमी लग रही हो तो आप बेझिझक होकर कमेंट बॉक्स में मुझे सलाह दे सकते हो। मैं आपकी हर बात को सुनूंगी और उस पर गौर करूंगी और सुधारने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। इसी तरह मेरे साथ जुड़कर परीक्षा की तैयारी के करते रहना।
आगे बढ़ते रहना। वीडियो पसंद आई तो लाइक और पहली बार लाइक करना, चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब कर लेना, दोस्तों के साथ शेयर कर लेना। ज़्यादा तो मैं आपको क्या कहूँ, अगर आप इस तरह अगर आप लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करोगे तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके मुझे बताओगे तो मुझे भी अच्छा लगेगा, मोटिवेशन मिलेगा। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। थैंक यू, धन्यवाद।